नमस्कार शिक्षार्थियों, शोध पद्धतियाँ और सांख्यिकी की व्याख्यान श्रृंखला में एक बार आपका पुनः स्वागत है। पिछले व्याख्यान में हमने शोध अभिकल्प के बारे में जाना था कि उसकी परिभाषा क्या है, उसका महत्व क्या है और कुछ प्रकारों के बारे में हमने बात करी थी। इस व्याख्यान के दूसरे भाग में हम कुछ और प्रकार के शोध अभिकल्पों के बारे में बात करेंगे। शोध अभिकल्प के कई प्रकार हो सकते हैं, जैसे मात्रात्मक शोध जो क्वांटिटेटिव रिसर्च होती हैं उनमें अध्ययन अभिकल्प कई प्रकार के हो सकते हैं। जैसे अध्ययन जनसंख्या के साथ संपर्कों की संख्या के आधार पर हो सकता है, जो अभिकल्प को हम दो समूह में वर्गीकृत कर सकते हैं। पहला है क्रॉस सेक्शन अध्ययन अभिकल्प और दूसरा है अनुदैर्ध्य अध्ययन अभिकल्प। क्रॉस सेक्शन अध्ययन अभिकल्प में क्या होता है कि हम एक ही समय पर अलग अलग आयु वर्ग के प्रतिदर्श को लेकर उसका अध्ययन करते हैं। यह शोध संरचना एक घटना, स्थिति, समस्या, अभिवृत्ति या मुद्दे के प्रसार को जानने वाले अध्ययनों के लिए सबसे उपयुक्त होती है। जैसे हम एक उत्पाद के प्रयोग से उपभोक्ता संतुष्टि के स्तर का मापन कर सकते हैं, ए अलग अलग उपभोक्ताओं से एक ही समय पर हम उस उत्पाद के बारे में राय ले सकते हैं या एक समुदाय की स्वास्थ्य आवश्यकताओं का आकलन कर सकते हैं। इस शोध अभिकल्प में अध्ययन जनसंख्या के साथ केवल एक ही बार संपर्क होता है, इसलिए यह सस्ता और विश्लेषण करने में आसान होता है। इसमें शोधकर्ता बहुत कम समय में और बहुत कम खर्च में ही बहुत सारी महत्वपूर्ण सूचनाएँ एकत्र कर सकता है। जैसे परिवार में खाद्य उपलब्धता के बारे में हम शोध करें तो हम क्रॉस सेक्शन अध्ययन अभिकल्प का प्रयोग कर सकते हैं, या नवजात शिशुओं का वज़न व लंबाई के बारे में हमने जानकारी इकट्ठा करनी हो तो हम अलग अलग शिशुओं का एक ही समय पर अध्ययन कर सकते हैं और उनका तुलनात्मक अध्ययन कर सकते हैं। तो उस स्थिति हमें क्रॉस सेक्शन अध्ययन अभिकल्प की आवश्यकता होगी। दूसरा है अनुदैर्ध्य अध्ययन अभिकल्प। इसमें प्रतिभागियों के एक ही समूह का बार बार निरीक्षण या परीक्षण किया जाता है, जो लंबे समय तक किया जाता है और इसलिए इसको दीर्घकालीन अध्ययन अभिकल्प भी कहते हैं। और समय के अनुसार परिवर्तन के स्वरूप को निर्धारित करने के लिए इस अभिकल्प का प्रयोग किया जाता है। जब निरंतर आधार पर तथ्यात्मक जानकारी एकत्र करने की आवश्यकता होती है तो उस स्थिति में अनुदैर्ध्य अध्ययन अभिकल्प उपयोगी होते हैं। इसमें समय अंतराल की कोई सीमा नहीं होती और प्रत्येक अध्ययन के अनुसार अंतराल की सीमा भिन्न भिन्न हो सकती है। इसका मुख्य लाभ यह होता है कि यह शोधकर्ता को परिवर्तन के पैटर्न को मापने और उसके तथ्यात्मक जानकारी लेने की अनु अनुमति देता है, जिससे सटीक परिणाम प्राप्त होते हैं। परंतु इसका नकारात्मक पहलू यह भी है कि इस तरह का अध्ययन बहुत लंबी अवधि तक चलता है, क्योंकि हम एक ही समूह का बार बार परीक्षण करते हैं नियमित समय अंतराल पर, तो इसमें व्यय बहुत अधिक होता है धन का और समय भी अधिक लगता है। और कई बार एक ही प्रतिभागी से बार बार संपर्क करने से शोधकर्ता कई बार बायस हो जाता है और पूर्वाग्रह पूर्वाग्रह के कारण शोध के परिणाम प्रभावित हो सकते हैं। आ, किसी बीमारी की व्यापकता के बारे में जानकारी लेनी हो, उसके प्रसार, उसके कारण मृत्यु दर, उसके परिवर्तन के बारे में या प्रजनन दर, इन सब विषयों पर अगर शोध हो तो इस तरह का अध्ययन अभिकल्प का प्रयोग किया जाता है। फिर है संदर्भ अवधि के आधार पर अध्ययन अभिकल्प। संदर्भ अवधि उस समय सीमा को संदर्भित करती है जिसमें एक अध्ययन के अंतर्गत एक घटना, स्थिति या समस्या की खोज की जाती है और इस आधार पर अध्ययन अभिकल्पों को हम दो प्रमुख समूहों में वर्गीकृत कर सकते हैं। पहला है पूर्ववर्ती अध्ययन अभिकल्प और दूसरा है भावी अध्ययन अभिकल्प। पूर्ववर्ती अध्ययन अभिकल्प को हम रेट्रोस्पेक्टिव रिसर्च स्टडीज़ भी कहते हैं, जो अतीत में हुई एक घटना, स्थिति या समस्या के कारणों की जांच करती है। इस तरह के शोध अभिकल्पों में हम पूर्व में घटित हुई घटना के बारे में शोध करते हैं। एक पूर्ववर्ती अध्ययन में विगत समय में प्रभावित करने वाले संदिग्ध जोखिम कारकों या सुरक्षा कारकों की जांच की जाती है और अध्ययन के लिए शोधकर्ता उन प्रतिदर्शों का चयन करते हैं, उन प्रतिभागियों को नामांकित करते हैं जो पहले से ही उस स्थिति से अनुभव कर चुके हों या पहले से उन्हें कोई बीमारी हो, तो उस तरह के अध्ययन अभिकल्पों के लिए हम इस पूर्ववर्ती अध्ययन अभिकल्पों का प्रयोग करते हैं। इस तरह के अध्ययन अभिकल्प के लिए आंकड़े एकत्रित करने के दो तरीके होते हैं कि पहला तो जो शोधकर्ता हो, जो वह लिखित साक्ष्य जैसे किताबें, पत्रिकाएँ, समाचार पत्र, डायरी या कोई अन्य अभिलेखों से जानकारी एकत्र करे, या फिर वह उत्तरदाताओं से खुद पूछे जो उस अध्ययन विशेष वाली घटना से संपर्क कर चुके हैं और उनकी याददाश्त के आधार पर जानकारी इकट्ठा करें। इस तरह के अध्ययन अभिकल्पों में पूर्वाग्रह की संभावनाएं बहुत अधिक होती हैं क्योंकि इसमें आंकड़े कहीं प्राथमिक सोर्स स्रोत से प्राप्त नहीं किए जाते, हमेशा माध्यमिक स्रोत रहता है जैसे कि किताबें, पत्रिकाएं या फिर उत्तरदाताओं के आधार पर उनकी मेमोरी के, उनकी स्मृति के आधार पर जानकारी इकट्ठा करना। और इसलिए बायस या पूर्वाग्रह से बचने के लिए जांचकर्ता को यह आवश्यक है कि वह प्रतिदर्श का आकार बढ़ा ले, यानी सैंपल साइज़ बड़ा सेलेक्ट करे। अतीत में हुई किसी भी चिकित्सा परिस्थितियों का अध्ययन करने के लिए यह विधि बहुत उपयोगी हो है। जैसे उदाहरण के लिए हमें फेफड़ों के कैंसर और धूम्रपान में सहसंबंध स्थापित करना है तो हम फेफड़ों के कैंसर से ग्रस्त रोगियों की पहचान करेंगे, उनको अपना प्रतिदर्श चयनित करेंगे और इस तरह से हम उनमें धूम्रपान की आदत का पूर्व पूर्ववर्ती अध्ययन कर सकते हैं।
फिर है भावी अध्ययन अभिकल्प, जिसको प्रोस्पेक्टिव रिसर्च स्टडीज़ भी कहते हैं। इसमें भविष्य में होने वाली किसी घटना, स्थिति या कार्यक्रम, अभिवृत्ति या बीमारी के प्रभाव का कारण का अध्ययन किया जाता है। इस अभिकल्प में किसी संदिग्ध जोखिम कारक या सुरक्षा कारक के प्रभाव में आने वाले, के प्रभाव को आने वाले समय में अध्ययन किया जाता है। जैसे अध्ययन के लिए प्रतिभागियों को बीमारी या घटना, स्थिति, कार्यक्रम, अभिवृत्ति के विकास से पूर्व ही नामांकित कर लिया जाता है। समान उदाहरण को हम इस तरह प्रयोग कर सकते हैं, जैसे फेफड़ों के कैंसर व धूम्रपान में सह संबंध स्थापित करें तो हम धूम्रपान की आदत वाले व्यक्तियों को आ, लेंगे जिसमें फेफड़ों के कैंसर होने की संभावना का भावी अध्ययन कर सकते हैं। फिर है कोहर्ट अध्ययन। कोहर्ट अध्ययन जनसंख्या के बीच कुछ सामान्य विशेषताओं के आधार पर आयोजित किए जाते हैं या विशेषताएँ हो सकती हैं जैसे सेम आयु, रोज़गार, शादी, शिक्षा वर्ष, प्रजनन व्यवहार या कोई भी अन्य जनसांख्यिकी उस कारक के रूप में हो सकती है। एक कोहर्ट अध्ययन जो होता है वो अनुदैर्ध्य अध्ययन का ही एक विशेष रूप होता है जो एक कोहर्ट को प्रतिदर्श का चयन करता है। जो इसमें सैंपल होता है वो कोहर्ट होता है। कोहर्ट मतलब एक ऐसे समूह जिसमें जितने भी प्रतिभागी होंगे वह सब समान विशेषताएँ वाले, कोई ना कोई समान विशेषताएँ वाले होंगे। इसमें हम समय के साथ एक निश्चित अंतराल पर क्रॉस सेक्शन अध्ययन का प्रदर्श प्रदर्शन कर सकते हैं। यह एक प्रकार का पैनल अध्ययन होता है जिसमें पैनल के अंतर्गत जितने भी व्यक्ति होते हैं, जितने भी प्रतिभागी होते हैं, वह सामान्य विशेषताएँ साझा करते हैं। फिर है रुझान अध्ययन, जिनको हम ट्रेंड स्टडीज़ कहते हैं। एक निश्चित अवधि में परिवर्तन का आलेख बनाने के लिए इस तरह के अध्ययन का अभिकल्पों का प्रयोग किया जाता है। रुझान अध्ययन के विश्लेषण से यह पता चलता है कि अतीत में क्या हुआ है या वर्तमान में क्या हो रहा है या भविष्य में क्या घटने की संभावना है। इस तरह के अध्ययन अभिकल्पों के तहत घटना के संबंध में वर्तमान या तत्काल अतीत अतीत के आंकड़ों से भविष्य के रुझानों के बारे में धारणाएँ बनाई जाती हैं और उसके आधार पर निष्कर्ष निकाले जाते हैं। वर्तमान और अतीत के रुझानों के आधार पर भविष्य के बारे में घटना की भविष्यवाणी करने के लिए इस प्रकार के अध्ययन उपयोगी होते हैं। और इस तरह के अध्ययन अभिकल्पों का प्रयोग हम फैशन, उपभोक्ता व्यवहार या पोषण स्तर या आहारीय पैटर्न, इस तरह के शोधों से संबंधित अगर हम सब्जेक्ट से संबंधित अगर हम शोध करना चाहते हैं तो उसमें हम रुझान अध्ययन का अभिकल्प का प्रयोग कर सकते हैं। फिर गुणात्मक शोध जो क्वालिटेटिव रिसर्च स्टडीज़ होती हैं उसमें अध्ययन अभिकल्प किस प्रकार हो सकते हैं, इसके लिए हम केस स्टडी, मौखिक इतिहास, फोकस समूह, अवलोकन, साक्षात्कार, सामुदायिक चर्चा, इन सब विधियों का प्रयोग कर सकते हैं। इनके बारे में हम आने वाले व्याख्यानों में बात करेंगे। और ये जितने भी अध्ययन अभिकल्पों के प्रकार हैं, ये आंकड़े संग्रहण करने के तरीके भी हैं। इनसे हम आंकड़े भी संग्रहित करते हैं जिनका हम विश्लेषण करके किसी निष्कर्ष पर पहुँचते हैं।
एक अच्छे शोध अभिकल्प की क्या विशेषताएँ हो सकती हैं? शोध अभिकल्प को उपयुक्त होना चाहिए, तभी प्रयोग के विश्वसनीय परिणाम पर प्राप्त किए जा सकते हैं। इसे जटिल या सरल ना होकर, बहुत जटिल या बहुत सरल नहीं होना चाहिए, एकदम उपयुक्त होना चाहिए। और शोध उपयुक्त शोध अभिकल्प के चयन द्वारा शोधकर्ता अध्ययन की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए वस्तुनिष्ठ विधि से प्रयोगात्मक अवस्थाएँ व्यवस्थित कर सकता है। एक अच्छा अभिकल्प लचीला होता है, जिससे कि कभी हमें कोई चेंज करना पड़े तो हम उसमें कर सकें। उचित होता है, उपयुक्त, कुशल और मितव्ययी, यानी कम खर्चीला होता है। और एक अच्छे अभिकल्प की यह विशेषता होती है कि उसमें पूर्वाग्रह नहीं होना चाहिए, ऐसा अभिकल्प होना चाहिए जिससे बायस कम से कम हो और एकत्रित और विश्लेषण किए गए आंकड़ों की विश्वसनीयता जिससे बढ़ सके। वह अभिकल्प जो अधिकतम जानकारी प्रदान करे और किसी शोध समस्या के अलग अलग पहलुओं पर विचार करने का अवसर प्रदान करे, वही सबसे उपयुक्त और कुशल अभिकल्प माना जाता है। एक अच्छा शोध अभिकल्प शोधकर्ता को एक निश्चित दिशा का बोध कराता है, शोधकर्ता को समय प्रबंधन में मदद करता है और एक अच्छा शोध अभिकल्प शोध समस्या के उद्देश्य और समस्या की प्रकृति को समझकर बनाया जाता है। आ, कोई भी एक अभिकल्प सभी आवश्यकताओं की पूर्ति नहीं कर सकता, इसलिए अपनी शोध समस्या या शोध विषय के चयन के आधार पर हम शोध अभिकल्पों का प्रयोग करते हैं। एक विशेष शोध समस्या के लिए उपयुक्त एक शोध अभिकल्प तैयार करने के लिए कई कारकों पर विचार करना चाहिए, जैसे जानकारी प्राप्त करने का साधन क्या है और शोधकर्ता के पास संसाधनों की उपलब्धता और कौशल क्या है, अध्ययन की समस्या का उद्देश्य क्या है, उसकी प्रकृति क्या है, हम आ, किस उद्देश्य के तहत हम कोई शोध कर रहे हैं और हमें क्या निष्कर्ष पाने की आशा है, और जो पूरा शोध कार्य है उसके लिए समय और धन की उपलब्धता क्या होनी चाहिए। तो शिक्षार्थियों, इस व्याख्यान में आपने शोध अभिकल्प के विभिन्न प्रकारों के बारे में और उसकी महत्ता के बारे में जाना और एक अच्छा शोध अभिकल्प किस प्रकार का हो सकता है उसके बारे में हमने इस व्याख्यान में चर्चा करी। आने वाले व्याख्यान में हम शोध विषय के चयन के बारे में बात करेंगे। धन्यवाद।